Hello everyone, my name is Hemant. मैं स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Magnet Brains पे, जो प्रोवाइड करता है quality education full course content के साथ। जी हां, फुल कोर्स कंटेंट के साथ मजा आएगा सर। ncert का पार्ट 5 इसमें खत्म कर देंगे, टेंशन नहीं लो। सब लोग कह रहे हैं सर कब खत्म होगा, कितनी बड़ी है। मैंने कहा भाई हां वो तो है। NCERT सॉल्यूशन पार्ट 5 मान के चलिए सर जी, बड़ा है बड़ा है बड़ा है, बिल्कुल बहुत ही ज्यादा। क्या करें सर, चले ही जा रहा है, चले ही जा रहा है, चले ही जा रहा है, रुकने का नाम ही नहीं ले रहा है। अब जब नाम नहीं ले रहा है तो कुछ तो करना पड़ेगा भाई, कुछ तो करना पड़ेगा, कोई दिक्कत की यहां पर बात नहीं है। तो चले करें चालू। लास्ट पार्ट है organic chemistry के ncert सॉल्यूशन का, हो जाएगा सर, इसमें निपटा देंगे, टेंशन मत लो। कहोगे यार सर यार पहले भी आपने यही बोला था, पार्ट 4 में भी आप यही बोल रहे थे, हो जाएगा हो जाएगा। मैंने कहा भैया नहीं यार, क्वेश्चन ज्यादा थे, क्वेश्चन ज्यादा है बेटा, टोटल 40 क्वेश्चन थे और बड़े बड़े जय बड़े बड़े क्वेश्चन थे, लेकिन आखिरी के पांच छह क्वेश्चन जो है ना शायद मेरे हिसाब से वो है एमसीक्यूज हैं, तो मेरे को लगता है कि 7-8 क्वेश्चन ही हैं जो बड़े हैं, बाकी तो फिर छोटे छोटे हो जाएंगे। तो टेंशन नहीं लेना है, होगा जरूर, होगा जरूर, बस लगे रहो, बस लगे रहो सर, ठीक है। तो करें क्या चालू? कल नहीं पड़ेगा सर, ऑप्शन नहीं है हमारे पास, तो ये लीजिए। ओ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, देखिए एक्सप्लेन, मैंने कहा ठीक है सर एक्सप्लेन कर देंगे। क्या करना है एक्सप्लेन, पहले ये बताओ। Why an organic liquid vaporize at a temperature below its boiling point in its steam distillation. अपन ने पढ़ा था ना स्टीम डिस्टिलेशन के अंदर जो हमारा कोई भी ऑर्गेनिक लिक्विड होता था भैया वो वेपराइज होने लगता है उसके बॉइलिंग पॉइंट आने से पहले ही, अच्छा खासा वेपर में कन्वर्ट होने लगता है, वेपराइज होने लगता है। काय में? स्टीम डिस्टिलेशन के अंदर। अगर आपको याद हो तो एक क्वेश्चन पढ़ा था अपन ने, उस क्वेश्चन में अपन ने क्या करा था कि तीन टाइप के डिस्टिलेशन देखे थे अपन ने, और उसमें अपन ने स्टीम डिस्टिलेशन में बात करी थी। यही होता है हायर टेम्परेचर्स पे जो लिक्विड बॉयल होते हैं उसके लिए इसको यूज किया जाता था, जिसमें ये डिकम्पोज या वेपराइज हो जाता था उसके बॉइलिंग पॉइंट से पहले ही। तो ऐसा क्यों होता था, क्या रीजन होता था, वो अपन को देखने वाली बात थी। तो भैया इनका रीजन बहुत ईजी है। क्या होता है सर, जो ऑर्गेनिक कंपाउंड का वेपर प्रेशर होता है, ऑर्गेनिक कंपाउंड का क्या होता है, वेपर प्रेशर होता है, और स्टीम, स्टीम भी तो कुछ प्रेशर अप्लाई कर रही होगी, ये दोनों मिलके एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर हो जाते हैं। किसके बराबर हो जाते हैं? Atmospheric pressure. और अगर एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर हो गए तो भैया वो वेपर्स में कन्वर्ट होने लगता है। उसका भली उतना टेम्परेचर ना पहुंचे, लेकिन भैया अगर एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर हो गए तो फिर तो वेपर्स बनने लगेंगे, और अगर वेपर्स बनने लगेंगे तो सर जी फिर उसका जल्दी से जल्दी वेपराइजेशन होने लगेगा। देखो, it is because in steam distillation, it is because in steam distillation, In a steam distillation sum of, किसकी बात कर रहे हैं? Sum of vapour pressure of organic compound, sum of vapour pressure of organic compound and steam, and steam, and steam, ये and steam, sum of vapour pressure of organic compound and steam, ये जो होता है ये बराबर हो जाता है किसके सर जी? एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर। किसके बराबर हो जाता है? एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर। किसके बराबर हो जाता है सर जी? एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर। इसीलिए वो वेपराइज होना चालू हो जाता है और अच्छा खासा वेपराइजेशन देखने को मिलता है, पूरा वेपराइज होना चालू हो जाता है और वेपराइजेशन देखने को मिलता चला जाता है। कोई दिक्कत की बात नहीं है, कोई दिक्कत की बात यहां पर नहीं है। हमने कहा डन। चलो भाई जल्दी देख लो एक बार, एक बार जल्दी स्क्रीनशॉट लो, फिर आगे बात करते हैं। Question number 28, question number 28, question number 28, question number 28, question number 28। चलो जल्दी स्क्रीनशॉट ले लो, ले लिया इसका स्क्रीनशॉट, जल्दी स्क्रीनशॉट लिया। चलो अब इसको देखेंगे क्या बोल रहा है। Will CCl4 gives white PPT of AgCl on heating it? Will silver nitrate give reason for your answer? Will CCl4 gives white PPT of AgCl on heating it with silver nitrate? Give reason for your answer. Give reason for your answer. सबसे पहली बात तो no, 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 no. Sir कैसे बोल दिया आपने नो? शर्म नहीं आई आपको? एकदम से ऐसे मना कर दिया किसी को मुंह पे। मैंने कहा यार नहीं तो नहीं होता है, क्योंकि CCl4 जो है ना, एक्चुअली क्या है ना कि CCl4 जो है ना एक नॉन पोलर कंपाउंड है। कैसे कंपाउंड है? नॉन पोलर कंपाउंड है, तो नहीं हो पाएगा, तो बिल्कुल भी नहीं हो पाएगा। चलिए कोई बात नहीं, ठीक है, क्योंकि कौन सी <coughs> लैंग्वेज में बात कर रहे हो सर? अरे है एक नॉन पोलर सॉल्वेंट है ये, बहुत अच्छा, ये भैया पानी में टूटता नहीं है, नॉन पोलर सॉल्वेंट है ये, ठीक है। हमने कहा ओके, तो भैया ये AgCl से, ये AgNO3 से रिएक्ट नहीं करेगा और ना AgCl बनाएगा, इसीलिए भैया ये रिएक्ट नहीं करता क्योंकि ये नॉन पोलर सॉल्वेंट है। कैसा है? नॉन पोलर कंपाउंड है ये, देखिए अब इधर देख लो, नो नो नो, देखो no, CCl4 is a completely non-polar covalent compound whereas AgNO3 is ionic in nature. AgNO3 कैसा होता है? आयनिक होता है, तो आयनिक कोवेलेंट के साथ तो मिलेगा नहीं। Therefore they are not expected to react, thus white PPT of silver chloride will not be formed, will not be formed, जो कि नहीं बनेगा। बिल्कुल शानदार टॉपिक था, शानदार क्वेश्चन था, कोई दिक्कत की बात नहीं थी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन, बढ़िया, एक नंबर, एक नंबर, जल्दी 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 जल्दी, एक नंबर, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन। चलो डन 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 डन। ये देखिए सर, अब ये देखेंगे, ये भी बढ़िया है। देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी, बेटा इसमें थ्योरी क्वेश्चन से आखिरी में तो question number thirty, why is solution of potassium hydroxide used to absorb CO2 evolved during the estimation of carbon present in the organic compound? Sir क्या होता है, क्या हो रहा है, एस्टिमेशन ऑफ कार्बन जो अपन कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं सर जी, एस्टिमेशन ऑफ कार्बन, अपन कार्बन को निकाल रहे हैं, कार्बन का पता कर रहे हैं कि कितना कार्बन उसके अंदर है। तो सर एस्टिमेशन ऑफ कार्बन जब होता है तो उसमें एक गैस निकलती है जिसका नाम है CO2 gas, और ये गैस होती है भैया एसिडिक। अब इस गैस को भैया हमें क्या करवाना है, कहीं ना कहीं डिसॉल्व करवाना है, कहीं ना कहीं एब्जॉर्ब करवाना है, इस गैस को हटाना है। तो इसके लिए हम यूज करते हैं सर जी KOH। क्या यूज करते हैं हम, KOH। KOH क्या होता है, बेस होता है। तो आप सब जानते हो कि एसिड और बेस तो भैया एकदम अपोजिट होते हैं, आपस में मिलने की कोशिश करेंगे। एसिड और बेस मिलके क्या बनाने की कोशिश करेंगे, सॉल्ट बनाने की। क्या, सॉल्ट। तो ये बनाएगा KOH plus CO2, तो ये बना लेगा पोटेशियम कार्बोनेट, मतलब K2CO3 plus H2O। क्या बना लेगा, K2CO3 और H2O, तो ये बना लेगा पोटेशियम कार्बोनेट। क्या बना लेगा, पोटेशियम कार्बोनेट। कोई दिक्कत की बात नहीं आएगी, ये बना लेगा पोटेशियम कार्बोनेट। जल्दी, पोटेशियम कार्बोनेट, कोई दिक्कत की बात यहां पर नहीं है। डन। अब देखो तो CO2 is acidic in nature and therefore it reacts with the strong base KOH to form K2CO3, potassium carbonate. क्या बना लेगा, पोटेशियम कार्बोनेट। और फॉर्मूला क्या रहेगा, KOH plus CO2 gives K2CO3 plus H2O, मतलब रिएक्शन आपकी ये देखने को मिलेगी। बिल्कुल सिंपल है, जल्दी स्क्रीनशॉट लेंगे।
जल्दी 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 फटाफट स्क्रीनशॉट लेना है, एक तरफा हो गया, डन। चलो इसका ले लो आप जल्दी स्क्रीनशॉट, कोई दिक्कत तो नहीं? तो भैया एक बार सेशन को लाइक कर दो और जल्दी जाके एक बार चमका लिख दो भैया, और चम चम चमका चम चम चमका, जल्दी जल्दी जल्दी, मजेदार शानदार। क्वेश्चन नंबर 31 पढ़िए। Why is it is necessary to use acetic acid and not sulfuric acid for acidification of sodium extract for testing sulfur by lead acetate test? Sir बढ़िया क्वेश्चन है, चलो जल्दी कोई आंसर लिख सकता है तो लिखो, नहीं तो मैं इसको सॉल्व कराता हूं। चलिए चलिए करके देखा क्या। क्वेश्चन नंबर 31 एक तरफा क्वेश्चन है sir. Why it is necessary to use acetic acid and not sulfuric acid for acidification of sodium extract for testing sulfur by lead acetate test? कहोगे सर लास्ट के क्वेश्चन तो पूरे के पूरे यही भरे हुए एक्सट्रैक्शन के ऊपर, टेस्टिंग के ऊपर, लेसिग्नेट टेस्ट, ड्यूमास मेथड, इन्हीं सब पे। मैंने कहा एक आध क्वेश्चन आएगा भाई, एक आध क्वेश्चन आएगा, बिल्कुल एक आध क्वेश्चन तो आएगा ही आएगा। <clears throat> अब ध्यान से देखिए, फॉर टेस्टिंग सल्फर, किसकी टेस्टिंग भैया? सल्फर, ठीक है, देखिएगा sodium extract is acidified with acetic acid because, because lead acetate is soluble and does not interfere with the test. क्योंकि सर क्या होता है कि जब हम इसकी रिएक्शन करवा लेते हैं तो ये बना लेता है रेड लेड एसीटेट, क्या बना लेता है बेटा? लेड एसीटेट, और उसके बाद वो हो जाता है पानी में क्या? सॉल्युबल। कैसा हो जाता है? पानी में सॉल्युबल, और वो इंटरफेयर बिल्कुल भी नहीं करता। फिर ये नहीं कहेगा रुको रुको कहां जा रहे हो, इसीलिए अपन किसको यूज करते हैं सर जी? यूज एसिटिक एसिड, किसके जगह पे? सल्फ्यूरिक एसिड के जगह। सल्फ्यूरिक एसिड के जगह अपन यूज करते हैं एसिटिक एसिड का। किसका सर? एसिटिक एसिड का, बिल्कुल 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 एसिटिक एसिड का यूज करते हैं अपन सल्फ्यूरिक एसिड के जगह, क्योंकि भैया लेड एसिटेट सॉल्युबल हो जाता है और बिल्कुल भी इंटरफेयर नहीं करता रिएक्शन के अंदर, कोई भी इस टेस्ट को कोई भी हानि नहीं पहुंचाएगा वो। जल्दी फटाफट देखेंगे एकदम एक नंबर एक नंबर, जी हाँ, चलिए हो गया डन। अब अगला ये देखिए sir, an organic compound contain 69% carbon and 4.8% hydrogen, ठीक है, द रिमेनिंग बीइंग ऑक्सीजन, फिर बाकी ऑक्सीजन है। अगर आप देखें तो इसको 5% मान लूं <coughs> तो हो जाएगा कितना 74, और आपका लगभग लगभग 74 मतलब 26% आपका क्या है, 26% आपका ऑक्सीजन हो जाएगा, लगभग 26% मतलब 25.2, 25.2 परसेंट आपका क्या हो जाएगा? ऑक्सीजन हो जाएगा। ऐसे ही समथिंग होगा, अभी अपन देख लेंगे। Calculate the mass of carbon dioxide and water produce when 0.20 gram of this compound is subjected to complete combustion. When 0.2 gram of this compound is subjected to complete combustion. भैया आपको दे दिया है जो कंपाउंड लिया गया है, मेन कंपाउंड जो लिया गया है, मेन कंपाउंड जो लिया गया है वो है 0.2 ग्राम। मेन कंपाउंड जो लिया गया है वो है 0.2 ग्राम। कोई दिक्कत? अब इधर पे देखिए तो कार्बन कितने परसेंटेज में? 69 परसेंट। और हाइड्रोजन कितना है सर जी? 4.8 परसेंट। चलो भाई जल्दी बताइएगा ऑक्सीजन कितने परसेंटेज है, ऑक्सीजन कितने परसेंटेज है जल्दी बताइएगा। आपको निकालना है मास ऑफ CO2 और mass of H2O, mass of CO2 और मास ऑफ H2O, ये फाइंड आउट करना है, ये फाइंड आउट करना है बिल्कुल। सर ये थोड़ा सा याद दिला देगा आपको मोल कंसेप्ट का चैप्टर, मोल कंसेप्ट का चैप्टर आपको याद दिला देगा थोड़ा सा। जी हाँ, वहां पर अपन ने ये सारी चीजें देखी थी, बढ़िया तरीके से हुआ था, कोई दिक्कत की बात इसमें आई नहीं थी। चलो देखो जरा, देखिए स्टेप वन आपको क्या निकालना है, calculate the mass of CO2 produce, यही निकालना है। चलिए मास ऑफ द कंपाउंड कितना है सर, 0.20 ग्राम, और अपना परसेंटेज ऑफ कार्बन कितना है, 69%, यही है क्या नहीं है? तो जब अपन परसेंटेज निकालते हैं तो क्या करते हैं भाई, परसेंटेज अगर अपन निकालते हैं तो क्या करते हैं, किसका निकालना है, कार्बन का निकालना है तो कार्बन का मास ऊपर, फिर CO2 का मॉलिक्यूलर मास, CO2 का मॉलिक्यूलर मास, CO2 का मॉलिक्यूलर मास कितना होता है 44, निकाल के देख चुके हैं अपन, देखिए जरा 12 प्लस 16 इंटू दो कितना हो जाएगा, 32 प्लस 12 कितना होता है, सब जानते हैं 44, ठीक है। उसके बाद ऊपर देखिए mass of CO2 form, mass of CO2 form, यही अपन को निकालना है, ये वाला upon mass of compound, mass of compound कितना दिया है 0.20, ये देखिए, और इंटू हंड्रेड ले लिया, इंटू हंड्रेड ले लिया। अब देखेंगे 69 के पास 44 जाएगा, 0.20 भी वहीं जाएगा, 12 से डिवाइड होगा और 100 से भी डिवाइड होगा, ये देखिए, और ये आपका मास ऑफ CO2 आ गया 0.506 ग्राम CO2 बनेगा भैया, 0.506 ग्राम CO2 आपका तैयार होगा, 0.506 ग्राम CO2 आपका तैयार होगा। देख लीजिए, देख लीजिए, देख लीजिए, देख लीजिए, बिल्कुल देख लीजिए, कोई दिक्कत की बात, कोई दिक्कत की बात। 0.506 ग्राम, 0.506 ग्राम CO2 आपका तैयार होगा।
Mass of CO2 form, mass of CO2 form 0.506 gram, 0.506 gram. जल्दी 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 जल्दी, कोई दिक्कत, कोई तकलीफ मेरे हिसाब से तो नहीं होनी चाहिए। 0.506 ग्राम, क्लियर है, डन, समझ में आया ना? ठीक है, अब निकालते हैं H2O का। सेम प्रोसीजर आप क्या करोगे सर, H2O के साथ सेम आप क्या करोगे, <coughs> परसेंटेज ऑफ हाइड्रोजन ले लोगे, हाइड्रोजन का मास रखोगे ऊपर, ठीक है, उसमें हाइड्रोजन कितना होता है 2, नीचे जाएगा 18, मास ऑफ H2O निकालना रहेगा इंटू 100, मास ऑफ कंपाउंड 0.20, इधर परसेंटेज कितना जाएगा 4.8, बस खत्म। इसी तरीके से आपका ये सॉल्व भी हो जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं होगी। देखो जरा, वही मैंने कहा था, देखिए calculate the mass of H2O produce, यही था। मास ऑफ कंपाउंड कितना दिया 0.20, परसेंटेज ऑफ हाइड्रोजन 4.8, तो इधर देखिए 4.8 आ गया। फिर इधर पे <coughs> H2O के अंदर, H2O के अंदर अगर देखें तो हाइड्रोजन का कितना मास है, हाइड्रोजन का मास 1 इंटू टू, टू हो जाएगा, नीचे कितना हो जाएगा 18 हो जाएगा। मास ऑफ वाटर फॉर्म, क्या बोला, मास ऑफ वाटर फॉर्म, कितना वाटर फॉर्म हो रहा है वो रखना है, तो भैया वो तो अपन को निकालना ही है, तो मास ऑफ वाटर फॉर्म नीचे 0.20 इंटू 100। अब देखिए 18 और ये इंटू हो जाएगा, ये इंटू हो जाएगा, डिवाइड में 100 और ये कितना आएगा 0.0864, 0.0864, 0.0864, 0.0864, जल्दी देखिए 0.0864, ये ग्राम आ गया H2O का, ये आ गया H2O का, यही तो निकालना था। तो ये आ गया मास ऑफ H2O, कितना आया आपके पास 0.0864 ग्राम, ठीक है। और मास ऑफ CO2 वो कितना आया था, वो कितना आया था जल्दी बताओ, पहले जल्दी बताओ मास ऑफ CO2 कितना आया था, 0.506 ग्राम, 0.506 ग्राम। बस यही दोनों तो आपको आंसर निकालने थे। कितना आसान क्वेश्चन था सर, कहां लगे रहते हो भाई, बिल्कुल बच्चों वाला क्वेश्चन था।
इंपॉर्टेंट, ये रहे आपके आंसर्स, ये रहे आपके आंसर्स। जल्दी नोट डाउन करेंगे, जल्दी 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 जल्दी। सर क्वेश्चन नंबर 32 हो चुका है, बढ़िया तरीके से 32 हो चुका है। अब अपन को आगे देखना है, अभी बहुत सारे हैं सर जी, 40 तक है, 40 तक, 40। चलिए ये हो गया, ये आएंगे क्वेश्चन नंबर 33। भैया रीड करिए, बढ़िया क्वेश्चन है, एक नंबर। जैसे अभी देखा ना अपन ने, जैसे अपन ने 32 देखा था ना, वैसे ही 33 है। एक बार ध्यान दो, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। चलिए करा रीड, सोचा कुछ, चलिए देखते हैं, मजा आएगा sir. A sample of 0.5 gram of an organic compound was treated according to Kjeldahl method. The ammonia evolved was absorbed in 50 ml of 0.5 molar H2SO4. The residual acid required 60 ml of 0.5 molar solution of NaOH for neutralization. Find the percentage composition of nitrogen in the compound. बढ़िया क्वेश्चन है भाई, बढ़िया क्वेश्चन है भाई, बढ़िया, एक नंबर। अब इसको सॉल्व करना है सर। सर पहली बात तो आपसे पूछा है percentage of nitrogen in the compound, nitrogen का परसेंटेज निकालना है, हमने कहा निकाल लेंगे। और क्या दिया हुआ है <coughs> आपको, बोला है वो जो ऑर्गेनिक कंपाउंड है उसका सैंपल दे दिया है, sample of organic compound, sample of organic compound कितना दे दिया है सर जी, 0.5 ग्राम, 0.5 ग्राम, ठीक है। आगे क्या दिया हुआ है, the ammonia evolve absorb by 50 ml of 0.5 molar H2SO4, मतलब 50 ml आपने लिया था, कितनी मोलारिटी का, 0.5 मोलारिटी का, हमने कहा ठीक है। और the residual acid required 60 ml of 0.5 m solution of NaOH, मतलब सर आप समझिए, मैंने 0.5 m का H2SO4 लिया, कितना ml लिया, 50 ml, इसको यूज किया कि इसमें भैया मैं जो नाइट्रोजन है उसको एब्जॉर्ब करवाऊंगा, ठीक है। तो भैया पूरा यूज नहीं हुआ, पूरा यूज नहीं हुआ, कुछ यूज हो गया, मतलब मान लो एक्स यूज हो गया, तो अब बचा कितना, रिमेनिंग बचा हुआ है, रिमेनिंग बचा है। <coughs> और उस रिमेनिंग एसिड को जितना भी बचा है न्यूट्रलाइज कराने के लिए, न्यूट्रलाइज कराने के लिए मुझे कितना रिक्वायर्ड पड़ा, 60 ml of 0.5 M NaOH लग गया भैया। NaOH को लाना पड़ेगा ना, तभी तो न्यूट्रलाइज होगा। एसिड को न्यूट्रलाइज कौन करेगा? बेस। तो बेस लाया, जो भी बचा है उसको इतने ने न्यूट्रलाइज किया। तो पहला क्वेश्चन तो मेरा यह है कि कितना वॉल्यूम एसिड बचा हुआ था, पहला क्वेश्चन तो यह है। तो पहले तो यह फाइंड आउट करो कितना वॉल्यूम बचा था, यह पता चल जाएगा तो उससे यह पता चल जाएगा कि नाइट्रोजन गैस जो एब्जॉर्ब हुई थी उसमें कितना वॉल्यूम खर्च हुआ था। मतलब इनडायरेक्टली मुझे निकालना है कि ये जो नाइट्रोजन <clears throat> एब्जॉर्ब हुई है किसके थ्रू, H2SO4 के थ्रू, तो कितना वॉल्यूम नाइट्रोजन को लगा एब्जॉर्ब में, कितना यूज किया। तो उससे पहले पता करना पड़ेगा कि भैया बचा कितना, फेंका कितना, न्यूट्रलाइज कितना हुआ, पहले वो निकालना पड़ेगा। तो उसके लिए मदद करेगा हमारी NaOH। कौन मदद करेगा? NaOH। और इधर दिए हुई है मोलैरिटी, अपन को बदलना पड़ेगा नॉर्मेलिटी में। अपन को कहां बदलना पड़ेगा सर जी? नॉर्मेलिटी में। तो सिंपल सी बात होती है सर, अगर एक ही OH है तो जैसे मान लो <clears throat> यहां पर NaOH की बात करूं मैं, तो NaOH की मोलैरिटी कितनी है? 0.5, तो इसकी नॉर्मेलिटी भी 0.5 होगी। लेकिन अगर H2SO4 की बात करूं, ये सब मैं आपको कंसेप्ट बता चुका हूं काय में, चैप्टर नंबर वन में। H2SO4 की मोलैरिटी कितनी है? 0.5, तो नॉर्मेलिटी हो जाएगी कितनी? 1N। कितनी हो जाएगी? वन, डबल, क्योंकि भैया दो H plus है। इधर पे NaOH के पास एक ही H plus होता है, इसलिए जितनी मोलैरिटी उतनी नॉर्मेलिटी, लेकिन इधर टू H है, दो H plus देगा, इसलिए इसकी नॉर्मेलिटी हो जाएगी वन एन। चलो पहले इतना नोट डाउन करो, ये रफली नोट डाउन करना, फिर मैं करवाता हूं आपको, बढ़िया तरीके से हो जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं आएगी, कोई टेंशन की बात नहीं आएगी, और डरने का बिल्कुल भी नहीं, मैं हूं ना, डरने का बिल्कुल भी नहीं, मैं हूं ना, हो जाएगा, हो जाएगा, हो जाएगा, टेंशन नहीं लेने का, बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेने का, देख लेंगे, डन हो गया। चलो आ जाओ, आ जाओ, चलिए देखो क्या हुआ। Calculate the volume of unused acid. देखो कितना H2SO4 बचा है पहले वो निकालो। हमने कहा ठीक है निकाल देंगे। उसके लिए कुछ चीजें देखो, volume of NaOH solution required, कितना वॉल्यूम लगा NaOH का उसको क्या करने में, न्यूट्रलाइज करने में, 60 ml। इसकी नॉर्मेलिटी में ले जाओ तो भैया NaOH की जो मोलैरिटी होती है वही नॉर्मेलिटी होती है, देखिए वन बाय टू एन, यही बात होती है। H2SO4 में करेंगे तो ट्वाइस है, देखिए H2SO4 one हो गई। अब क्या करना है, नॉर्मेलिटी का फॉर्मूला लगाओ, क्या, N1 V1 equals to N2 V2, यही है। चलो N1 पहले ये एसिड के लिए बात कर लेते हैं और ये अपन बेस के लिए बात कर लेते हैं। एसिड की नॉर्मेलिटी कितनी है, वन है, अभी देखा अपन ने। वॉल्यूम तो निकालना है तो V मान लो। नॉर्मेलिटी ऑफ NaOH कितनी है, हाफ, वॉल्यूम 60, कितना आ गया, ये है volume of acid 30 ml unused.
अनयूज्ड एसिड का जो वॉल्यूम था वो मिल गया सर, अनयूज्ड वाला मिल गया, कितना मिल गया? 30 एमएल। 30 एमएल। टोटल कितना था? टोटल कितना लिया आपने? 50 एमएल लिया था, मतलब 20 एमएल यूज हो गया। हम्म, 20 एमएल यूज हो गया, 20 एमएल यूज हो गया है। बचा कितना है? 30 एमएल। 30 एमएल अनयूज्ड, 30 एमएल अनयूज्ड, 20 एमएल यूज हो चुका है। पहले स्क्रीनशॉट लो फिर आगे बढ़ते हैं, जल्दी स्क्रीनशॉट लो। ले लिया? चलो ये देखिए, step 2, calculate the volume of acid use. Volume of the acid added कितना था? 50 एमएल लिया था, 30 अनयूज था, तो टोटल यूज वाला कितना हो गया? 20 एमएल यूज हो गया। 20 एमएल क्या हो गया सर जी? यूज हो गया। मैंने कहा ठीक है, आप क्या करेंगे? आप निकालेंगे percentage of nitrogen. Percentage of nitrogen, तो देखिए मास ऑफ कंपाउंड कितना दिया हुआ है? 0.5 ग्राम। वॉल्यूम ऑफ एसिड यूज कितना हो गया? 20 ML. Normality of the acid use कितना हो गया? 1 एन। ये देखिए परसेंटेज ऑफ नाइट्रोजन के लिए क्या करेंगे, देखिए परसेंटेज ऑफ नाइट्रोजन के लिए ये फॉर्मूला लगा के अपन इसको सॉल्व करेंगे। देखिए 1.4 into volume of an acid use into normality of acid use upon mass of the compound. तो ये देखिए ये 20, ये 1, ये 0.50 आ गया कितना? 56%। 56% कोई दिक्कत की बात नहीं है। 56% कोई दिक्कत की बात नहीं है। 56% कोई दिक्कत की बात नहीं है। जल्दी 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 फटाफट करेंगे, जल्दी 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 हो जाए तो बताइएगा, ठीक है, डन। चलो आगे, ये भी बहुत इजी है, ये भी इजी है। 0.378 gram of an organic chloro compound gave 0.5740 gram of silver chloride in carriers estimation. Calculate the percentage of chlorine present in the compound. बेटा अगर आपको याद हो तो इस तरीके के क्वेश्चन अपन ने किए हुए हैं, इस तरीके के क्वेश्चन के आंसर्स अपन ने निकाले हुए हैं, कोई दिक्कत की बात इन क्वेश्चंस में आती नहीं है। चलिए तो पहले तो लिख लो क्या क्या दिया हुआ है सर। वो ऑर्गेनिक कंपाउंड का मास पहले तो, मास ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड 0.378 ग्राम, ठीक है। और क्या दिया हुआ है? आ, सिल्वर क्लोराइड का मास भी दिया हुआ है, Mass of silver chloride 0.57 gram, कितना सर? 0.57 ग्राम। हमने कहा ठीक है भैया, 0.57 ग्राम, हमने कहा ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं। अब देखिए सर वही तरीका, मास ऑफ दैट कंपाउंड ये रहा, ये अपना हो गया। क्या करते थे? परसेंटेज ऑफ क्लोरीन, क्या करते थे? ऊपर क्लोरीन का एक्चुअल में मास क्या होता है 35.5 अपॉन में जो कंपाउंड का पूरा हो जाएगा, मतलब सिल्वर क्लोराइड का पूरा मास कितना होता है 143.5, 108 प्लस 35.5 कर देना आ जाएगा। क्या करेंगे सिल्वर क्लोराइड का मास निकालने के लिए? ये करेंगे, बिल्कुल आसानी से आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। फिर मास ऑफ सिल्वर क्लोराइड कितना दिया हुआ है 0.574 upon mass of the compound ये आया था, और इंटू हंड्रेड कर दीजिएगा, ये आपका जाएगा। सर जी ये परसेंटेज में आएगा, यहां पर थर्टी आ, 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 हाँ, हाँ, ये thirty seven point five seven, thirty seven point five seven ये आ गया आपका मास, ये आ गया आपका मास, कोई दिक्कत की बात यहां पर नहीं है। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन था, क्वेश्चन नंबर 34 भैया बढ़िया है, बस छह क्वेश्चन और बाकी हैं, six questions are remaining, six questions are remaining, कोई दिक्कत की बात नहीं है, आपका ये हो जाएगा समाप्त। छह क्वेश्चंस आर रिमेनिंग, जल्दी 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 फटाफट करेंगे, फटाफट फटाफट जल्दी हो गया, डन। चलो हाँ सेम सेम जो अभी किया वही पीछे करना है। In the estimation of sulphur by Carius method, organic sulphuric compound का कितना दे दिया देखिए, ऑर्गेनिक सल्फर कंपाउंड का, ऑर्गेनिक सल्फर कंपाउंड का कितना दे दिया है पॉइंट फोर सिक्स एट, ठीक है। और sulphur component compound of afforded इतना बेरियम सल्फेट, ठीक है। बेरियम सल्फेट का मास कितना दे दिया है point six six eight gram, mass of barium sulphate दे दिया है, मास ऑफ बेरियम सल्फेट दे दिया ये चीज। और आपसे पूछा है परसेंटेज ऑफ सल्फर गिवन, तो भैया जैसे अपन ने अभी परसेंटेज ऑफ क्लोरीन निकाला वैसे ही परसेंटेज ऑफ सल्फर निकालेंगे, क्या दिक्कत की बात है, वैसे ही परसेंटेज ऑफ सल्फर निकालेंगे, क्या दिक्कत की बात है, ठीक है।
ठीक है ठीक है ठीक है, डन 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 डन, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ठीक है, चलो करें क्या, चलिए सर निकाल देते हैं, बहुत इजी है। देखिए mass of the compound 0.468 gram, यही लिखा था 0.468 ग्राम, ठीक है। मास ऑफ बेरियम सल्फेट कितना है, 0.668 ग्राम, 0.668 ग्राम, ये आ गया आपका मास ऑफ बेरियम सल्फेट। अब समझो percentage of sulphur, percentage of sulphur, sulphur का परसेंटेज क्या होगा, सल्फर का निकालना है तो आप बताओ सल्फर का मास कितना होता है, 32। फिर आएगा नीचे क्या सर, बेरियम सल्फेट का, बेरियम सल्फेट का मास इनने दिया नहीं है लेकिन अपन जानते हैं 233, कई सारे क्वेश्चंस अपन ने करे भी है। और कितना मास ऑफ बेरियम सल्फेट मिला था वो बताओ सर, 0.668, ये देखो 0.668, और कितना कंपाउंड था 0.468, ये रहा, और इनटू 100, बस ये करना होता है और आपका आंसर आपके सामने आ जाता है, कोई दिक्कत की बात नहीं होती है। बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन था, शानदार क्वेश्चन। और कितना आया है, 19.6 परसेंट, 19.6 परसेंट, बिल्कुल 19.6 परसेंट, एकदम शानदार। जल्दी नोट डाउन करिए सर इसको, कोई दिक्कत की बात नहीं थी, जल्दी नोट डाउन करिए, जल्दी नोट डाउन करिए, जल्दी नोट डाउन करिए। ठीक है, डन, कोई दिक्कत तो नहीं, बढ़िया, समझ में आ गया ना, कोई दिक्कत तो नहीं आई। चलिए एक बार इसका स्क्रीनशॉट लीजिए जल्दी। सर स्क्रीनशॉट लेना बहुत जरूरी है कि कभी कोई दिक्कत ना आ जाए। लो, और सर ये थे क्वेश्चंस जो हो गए हैं समाप्त। चलो अब है कुछ एमसीक्यूज, एक बार देखो इसको जल्दी अच्छे से पढ़ना, बहुत सिंपल एमसीक्यू है, शानदार एमसीक्यू है, मजेदार। सिर्फ आपके पास पाँच एमसीक्यू और उसके बाद ये टॉपिक खत्म। बढ़िया तरीके से ncert आज क्या हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा, कोई भी दिक्कत नहीं है। और मैंने आपको बार बार समझाया सर जी ncert को फोकस करिए। मैं ncert सॉल्यूशन क्यों देता हूं, मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले फिर बताया था और अभी फिर बता रहा हूं, पेपर में ncert सॉल्यूशन आता है और आएगा भाई, अगर नहीं पढ़ोगे तो दिक्कत हो जाएगी, फिर कोई नहीं बचा पाएगा आपको, कोई भी नहीं बचा पाएगा, मैं भी नहीं। तो इसीलिए ncert सॉल्यूशन को सॉल्व करिए। आ, देखो कैसे करा करो, आप क्वेश्चंस लेके बैठो, ठीक है, आप बस क्वेश्चन देखा आपने, यहां पर वीडियो को पॉज कर लिया, पहले आप सॉल्व करो, बन गया तो अच्छी बात है, good good, cute boy cute girl, good good. लेकिन अगर नहीं बना तब क्या, तब आप फिर ट्राई करिए, फिर थोड़ी सी हेल्प लीजिए मेरे लेक्चर की, लेक्चर की हेल्प लीजिए, शायद फिर बन जाए। और नहीं बन रहा है तो फिर पूरा समझिए, एक बार पूरा क्लियर करिए, क्लियर एक वीडियो पूरा देखिए, उसके बाद उसको वापस रिपीट करिए, वापस क्या करिए, रिपीट करिए, क्योंकि अगर आप ये काम नहीं करेंगे तो आपको दिक्कत फेस करने को मिलेगी, तो आपको दिक्कत फेस करने को मिलेगी मिलेगी। तो इसीलिए आपको एक चीज कहूँगा सर, इसको बिल्कुल मत छोड़ना। हर चैप्टर में 30-40 क्वेश्चन होते ही होते हैं, और कुछ तो मैं करा ही देता हूं बीच बीच में धीरे धीरे करके, और वो भी हो गए। तो ये सब आपके क्वेश्चंस को बढ़ाएगा, और जितने ज्यादा क्वेश्चंस होंगे उतनी तगड़ी प्रैक्टिस होगी। बिल्कुल जितने ज्यादा क्वेश्चंस होंगे उतनी तगड़ी प्रैक्टिस होगी। मैंने पहले भी कहा है, हमेशा प्रैक्टिस क्वेश्चंस के साथ करो। जो भी आपको प्रैक्टिस करनी है क्वेश्चंस के साथ करो, क्वेश्चंस प्रैक्टिस करके करो, चाहे वो रिवाइज करो चाहे कुछ भी करो। रिवाइज भी कर रहे हो तो क्वेश्चंस के साथ करो। इससे दो फायदे होते हैं, नंबर ऑफ क्वेश्चंस भी लगाते चले जाते हो आप, और साथ ही साथ भैया, साथ ही साथ क्या बोलना चाह रहा था, हाँ, नंबर ऑफ क्वेश्चंस भी लगाते चले जाते हो और साथ ही साथ आपका चैप्टर भी रिवाइज हो जाता है। तो इस बात को बिल्कुल नहीं भूलना है। चलो सर ये तो नहीं बोलेंगे, लेकिन आगे तो बता दो 36। तो एक बार आप रीड करो, मैं तो बस वेट करेगा, फिर मैं करवाएगा। जल्दी जल्दी जल्दी। चलिए कोई दिक्कत तो नहीं। क्वेश्चन नंबर 36 रीड किया, बहुत शानदार सर, कतई जहर। चलिए, in the organic compound CH2 double bond CH CH2 CH2 C और triple bond CH, the pair of hybridized orbital involved in the formation of, sir जी आपसे पूछ रहा है कार्बन 2 और कार्बन 3 बॉन्ड की हाइब्रिडाइजेशन क्या होगी। इतनी अंग्रेजी में नहीं घुसना है आपको, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया बात कही है उसने, बस देखते चलो। ये सी आ गया, ट्रिपल बॉन्ड सी एच, ये देखो ट्रिपल बॉन्ड सी एच दिख रहे हैं। अब ध्यान से देखिएगा सर, कौन सा है फर्स्ट और सेकंड कार्बन? सर ये रहा फर्स्ट और ये रहा सेकंड। इन दोनों कार्बन की हाइब्रिडाइजेशन बतानी है। मैंने कहा ठीक है बता देंगे हाइब्रिडाइजेशन। फर्स्ट कार्बन को देखिए सर, इस कार्बन को थोड़ा ओपन करिए, सेकंड को भी थोड़ा सा ओपन कर लो। अब ये चलता जाएगा, इससे अपन को कोई मतलब नहीं है। चलो ठीक है, फिर भी बना देता हूं कि आपको दिक्कत ना लगे। ये देखो ध्यान से देखेंगे तो ये फर्स्ट कार्बन है, इसके पास एक सिग्मा बॉन्ड, एक सिग्मा बॉन्ड, एक सिग्मा बॉन्ड और एक पाई बॉन्ड। तो कितने सिग्मा है? तीन। तो तीन सिग्मा बॉन्ड है, इसका मतलब इसकी हाइब्रिडाइजेशन होगी sp। तीन सिग्मा बॉन्ड है तो इसकी हाइब्रिडाइजेशन कितनी होगी? sp2, क्योंकि अपन ने पढ़ा है सर, मैंने पढ़ाया है आपको। अगर किसी के पास चार सिग्मा है तो हाइब्रिडाइजेशन sp3, कैसे? एक और तीन चार। अगर किसी के पास तीन सिग्मा है तो हाइब्रिडाइजेशन है sp2, दो और एक तीन। अगर किसी के पास दो सिग्मा है तो हाइब्रिडाइजेशन है sp, एक और दो, कोई दिक्कत? एक और दो, कोई दिक्कत? क्लियर है यहां तक बात? डन।
डन ना, कोई दिक्कत तो नहीं है यहां तक? हमने कहा ठीक है सर, डन डना डन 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 डना डन डन, ठीक है। तो अगर आप प्यार से देखें तो इसकी हाइब्रिडाइजेशन क्या हो गई, sp2। अब इस कार्बन को देख लेते हैं, आ जाओ, एक सिग्मा, दो सिग्मा, तीन सिग्मा, इसके पास भी कितने सिग्मा है, तीन, तो तीन सिग्मा है। सर जी इसने पूछा क्या है अपन से? हाँ, कार्बन टू और कार्बन थ्री का पूछा है, मतलब इसका और इसका। वही अपन, मैं वही सोच रहा हूं यार कि क्या पूछा है, इसका पूछा है सर, ये फर्स्ट वाले का नहीं पूछा है, फर्स्ट वाले का नहीं पूछा है, सेकंड और थर्ड का पूछा है। ठीक है ठीक है, कोई दिक्कत नहीं सर, चलता है, ये हो गया। ठीक है, अब इसको भी ओपन कर लो जरा। तो भैया ये मिल गया तीन सिग्मा, ठीक है, कितना मिल गया, तीन सिग्मा, एक दो तीन, तीन सिग्मा मतलब हाइब्रिडाइजेशन क्या होगी, sp2। तो सर ये तो पता चल गई सेकंड कार्बन की sp2 है, तो ये रहा sp2 वाला एक ही ऑप्शन, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है। तो सेकंड कार्बन की क्या है सर जी, sp2। अब थर्ड कार्बन की चेक करेंगे, किसकी करेंगे, थर्ड। पहले इतना नोट डाउन करो, पहले इतना नोट डाउन करो, फिर आगे बढ़ते हैं जल्दी। पहले इतना नोट डाउन करो, फिर आगे बढ़ते हैं जल्दी। हो जाए तो बताइएगा, हो जाए तो बताइएगा, बिल्कुल हो गया, डन। चलो अब समझो, अब देखिए अपन देखेंगे इस कार्बन को, ठीक है, इसको हटा दो, इसके दो हाइड्रोजन है, ओपन करना पड़ेगा तभी आपको समझ में आएगा। ये देखिए, अब देखो ये कार्बन का एक बॉन्ड, ये सिग्मा, एक बॉन्ड, ये सिग्मा, ये सिंगल बॉन्ड सिग्मा, ये देखो सिग्मा, कितने बॉन्ड बने, एक दो तीन चार, चार सिग्मा, और चार सिग्मा मतलब हाइब्रिडाइजेशन sp3। तो भैया थर्ड कार्बन की हाइब्रिडाइजेशन है sp3, third carbon की हाइब्रिडाइजेशन है sp3। तो भैया सेकंड वाले की sp2, third वाले की sp3। ये आ गया C, C for cute answer, C for cute answer, C for cute answer. कोई तकलीफ? C for cute answer. Done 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 done. चलो जल्दी नोट डाउन करो, फिर इसको क्लियर करते हैं। चलिए ये देखिए भैया, तो सी फॉर क्यूट आंसर। चलिए आगे बात करें, बस बेटा आप यही बचे हुए हैं, बढ़िया तरीके से सॉल्व हो जाएंगे, कोई दिक्कत की बात यहां पर नहीं है। अरे यार इस पे तो डला हुआ है, ठीक है बेटा, ये याद रखना है आपको। In a Lessing's test, Lessing test for nitrogen in an organic compound, the Prussian blue colour is obtained due to formation of. जब हम लेसिंग टेस्ट करते हैं नाइट्रोजन के लिए किसी भी ऑर्गेनिक कंपाउंड में चेक करने के लिए, तो वहां पर एक कंपाउंड बनता है जिसके वजह से वहां पर एक बहुत प्यारा सा कलर आता है सर जी, लिटरली बहुत शानदार कलर आता है, पर्शियन ब्लू कलर जो बनता है इसके वजह से, फेरोसाइनाइड। ये, ये बात याद रखनी है, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है, इस कंपाउंड को थोड़ा याद करने की कोशिश करेंगे सब लोग। बिल्कुल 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 बिल्कुल। Fe4 FeCN6 whole thrice, whole thrice, जल्दी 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 जल्दी, फटाफट फटाफट, कोई दिक्कत तो नहीं। चलिए डन, आगे बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन पे। जी हाँ, जी जी जी, चलो हाँ, which of the following carbocation is more stable? Sir ये तो मैंने पढ़ाया, ये तो हाइपर कॉन्जुगेशन की मदद से भी पढ़ाया मैंने आपको। Which of the following carbocation is most stable? Sir याद करो कार्बोकेटाइन, ओहो कार्बोकेटाइन का मैंने कोई ट्रेंड पढ़ाया था आपको, याद है? जी हाँ सर याद है। सबसे स्टेबल कार्बोकेटाइन होता था टर्शरी, फिर सेकेंडरी, फिर प्राइमरी और फिर हमारा मिथाइल वाला, फिर हमारा मिथाइल वाला। यह बात आपको हमेशा याद होनी चाहिए। सबसे पहले टर्शरी, फिर सेकेंडरी और फिर प्राइमरी और फिर हमारा मिथाइल कार्बोकेटाइन। ये चार टाइप के कार्बोकेटाइन आपको देखने को मिलते हैं। अच्छा भैया टर्शरी में तीन तीन बेस्ट फ्रेंड होते हैं सर, संभाल लेते हैं, संभाल लेते हैं जो दर्द उसको हुआ है, सारे दर्द को क्लियर कर लेते हैं। फिर आता है सेकेंडरी, दो लोग होते हैं जो उस दर्द को संभाल लेते हैं, यहां पर एक और यहां पर कोई भी नहीं। तो आपको यही देखना है कि किसकी डिग्री ज्यादा है, एक एक की डिग्री पकड़ने चलेंगे अपन लोग, ठीक है। चलो पहले वाले को देखो, सी है सर, टर्शरी लग रहा है। चलो चिल्ला के बताओ कौन सी डिग्री है ये, जल्दी चिल्ला के बताओ कौन सी डिग्री है ये। डिग्री का नाम बताइए सर, डिग्री का नाम, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, डिग्री का नाम बताइए बिल्कुल।
डन डन डन, डिग्री का नाम बताइए बिल्कुल। ये देखिए पॉजिटिव चार्ज, तो सर कार्बोकेटाइन, लेकिन ये मेन कार्बन, ठीक है। अब इससे कितने कार्बन जुड़े? एक ही तो जुड़ा है, इससे तीन जुड़े हैं, इसके पास तीन दोस्त हैं, इसके पास तो एक ही है ना। ये किसने कह दिया दोस्त का दोस्त दोस्त होता है? ये किसने कह दिया दोस्त का दोस्त दोस्त होता है? ऐसा थोड़ी हर केस में थोड़ी हो जाता है। इसका दोस्त तो ये है, तो इसके पास तो एक ही है, तो सर ये प्राइमरी है। हाँ ये क्या है? प्राइमरी कार्बोकेटाइन है। ज्यादा तेज मत चलना, नहीं तो तेज हो जाओगे बहुत ज्यादा। एक और डायलॉग आया था, ठीक है, लेकिन फिर मैंने कहा छोड़ो, समझ जाओ आप, ठीक है। ये दोस्त का दोस्त दोस्त नहीं होता है, ठीक है। चलिए, तो ये क्या है? प्राइमरी कार्बोकेटाइन है, प्राइमरी कार्बोकेटाइन। हमने कहा ठीक है सर, डन। अब एक नीचे वाला करेंगे, एक ऊपर वाला हो गया ना, एक नीचे वाला। पहले इसको नोट डाउन करो, फिर नीचे वाला देखते हैं। जल्दी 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 जल्दी, हो गया डन। चलो ना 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 ना, चलिए फिर यहां पर देखिए ये प्लस, फिर ये सी एच टू और ये सी एच थ्री, दिख रहा है। अब समझो सर, मेन कार्बन ये रहा, ये रहा का, कार्बोकेटाइन वाला कार्बन, इससे कितने जुड़े हुए हैं सर? सर जी एक, सर जी दो, तो ये तो हो गया सेकेंडरी कार्बोकेटाइन। हमने कहा चलो अच्छा पढ़ रहा है, सेकेंडरी कार्बोकेटाइन, ठीक है सर। मतलब इसके कंपैरिजन में तो ज्यादा स्टेबल ही है, क्योंकि हमने पढ़ा है secondary carbocation is more stable as compare to primary and methyl carbocation, ठीक है। अब सी वाले को देखते हैं, सी वाले को, सी वाला, सी वाले को देख लेते हैं। ये देखो main carbon, main carbon, main carbon, ये रहा। अब इससे कितने कार्बन जुड़े? एक, इससे तो एक ही जोड़ा है, तो ये तो फिर प्राइमरी हो गया सर। सर जी प्राइमरी कार्बोकेटाइन, ये लो सर। तो अभी अगर मैं इन तीनों में देखूं तो सबसे स्टेबल <coughs> कौन है? सेकेंडरी, और उसने यही पूछा कौन सा सबसे स्टेबल होगा, तो अभी तो आंसर डी है, बस एक बार बी को और चेक कर लूं। तो इतना नोट डाउन करो, फिर मैं बी को बताता हूं। इतना नोट डाउन करो, फिर मैं बी को बताता हूं, बिल्कुल फिर मैं बी को बताता हूं। बिल्कुल शानदार, जल्दी नोट डाउन करो, जल्दी नोट डाउन करो, जल्दी कर लिया, कोई दिक्कत तो नहीं?
हो गया नोट डाउन, कोई दिक्कत की बात तो नहीं है, डन। चलिए आप देखते हैं बी वाला। सर बी वाले में कहीं दिक्कत तो नहीं है? चलो चलिए B B B B B B हबीबी, चलो आ जाओ। सर बी में क्या है? तीन सी एच थ्री दिख रहे हैं सर, ये देखो, ओ हो हो, ला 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 ला। सर इसके ऊपर कौन सा चार्ज है? पॉजिटिव। कौन सा चार्ज है? पॉजिटिव। यही है कार्बोकेटायन। कितने दोस्त हैं? ओ my God sir, अब तो इसके पास तीन दोस्त हैं, पहला दोस्त, दूसरा दोस्त, तीसरा, मतलब मेन कार्बन से तीन कार्बन कनेक्टेड है। यह है टर्शरी कार्बोकेटायन। क्या है sir ji? Tertiary carbocation, tertiary carbocation. क्या है? टर्शरी कार्बोकेटायन। कोई तकलीफ? क्या है सर जी? टर्शरी कार्बोकेटायन। कोई तकलीफ? ये बताइए। मेरे हिसाब से तो कोई दिक्कत की बात यहां तक होनी नहीं चाहिए। डिंग डोंग, एक नंबर, एक नंबर, एक नंबर। इस हिसाब से हमारा कौन सा आंसर है सर जी? टर्शरी कार्बोकेटायन, मतलब B for best answer, B for best answer, B for best answer. कोई दिक्कत की बात नहीं है। चिल, एक नंबर। चलो आगे बढ़े, जल्दी स्क्रीनशॉट ले लो उसका, देखें तो क्या आंसर है। यस देखो बी फॉर बेस्ट। चलिए करूं चेंज, ठीक है। ये देखिए sir, the best and latest technique for isolation, purification and separation of organic compound is sir sublimation, distillation, crystallization नहीं, सबसे बढ़िया है क्रोमेटोग्राफी, सबसे बढ़िया है क्रोमेटोग्राफी, शानदार, सबसे बढ़िया है क्रोमेटोग्राफी। जी हां, सबसे ज्यादा चर्चित, सबसे ज्यादा बेस्ट, सबसे ज्यादा लेटेस्ट टेक्निक अगर कुछ है प्यूरिफिकेशन और सबकी, तो वो है हमारी क्या? क्रोमेटोग्राफी। क्या है सर जी वो हमारी क्रोमेटोग्राफी। कोई दिक्कत की बात नहीं है, जल्दी नोट डाउन करिए, जल्दी नोट डाउन करिए, ठीक है, क्रोमेटोग्राफी। चलिए सर जी लास्ट क्वेश्चन और ncert यहां पर हो रही है समाप्त, ये देखिए। चलिए सर इस रिएक्शन का मजा आएगा थोड़ा करने में, क्योंकि आखिरी क्वेश्चन है ना, आखिरी क्वेश्चन में हमेशा लगता है ना सर जल्दी जल्दी जल्दी। ये देखो आई, plus KOH gives CH3 CH2 OH plus KI। अब समझो क्या हुआ होगा सर, अगर आप इसको जानते हो, आप इसको जानते हो, ये जो के हम्म, ये जो है ये कैसे टूटता है, K plus O H minus. अब ये OH माइनस ये अटैक कर रहा है, और ये क्या है सर जी, न्यूक्लियोफाइल। ये क्या है, न्यूक्लियोफाइल। न्यूक्लियोफाइल क्या होता है आप सब जानते हो, जिस पे नेगेटिव चार्ज होता है, जिस पे नेगेटिव चार्ज होता है उसको हम न्यूक्लियोफाइल का नाम देते हैं। किसका नाम देते हैं, न्यूक्लियोफाइल। तो एक न्यूक्लियोफाइल ने आयोडीन को क्या कर दिया, सब्स्टिट्यूट कर दिया है, इसीलिए इसको कहा जाता है न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। इसीलिए इसको कहा जाता है न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, इसीलिए इसको कहा जाता है न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। जल्दी नोट डाउन करेंगे, जल्दी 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 नोट डाउन करेंगे, बिल्कुल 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 जल्दी नोट डाउन करेंगे। चलिए चलिए चलिए, हो गया डन, कोई दिक्कत तो नहीं, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। चलो आंसर देख लें। ये देखिए सर, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन कहा ही था मैंने, आएगा आएगा भाई आएगा, और यही आएगा न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन। शानदार, जानदार और एक तरफा, कोई तो रोक लो, बिल्कुल। चलिए डन, जल्दी नोट डाउन करेंगे। तो सर देखते हैं अब आगे क्या है। तेरेन तेरेन सर यहां पर होती है ncert एक्सरसाइज खत्म, और यहां पर आपका पूरा ऑर्गेनिक, पूरा organic chemistry होता है समाप्त, पूरा organic chemistry यहां पर होता है कंप्लीट, कंप्लीट, पूरा organic chemistry होता है यहां पे अपना कंप्लीट, कोई दिक्कत की बात नहीं है, बिल्कुल। Ding dong ding, ding dong ding, यहां पर होता है organic chemistry आपका समाप्त, बिल्कुल शानदार तरीके से, मजेदार तरीके से, कोई दिक्कत की बात अपन को यहां पर देखने को नहीं मिल रही है। डन, कुछ प्रॉब्लम तो नहीं है? है तो बता दो, वैसे तो नहीं होनी चाहिए। बढ़िया था, एक नंबर एक नंबर। ये देखिए सर, कहा ही था मैंने आज समाप्ति। तो सर organic chemistry हो गया है समाप्त, कोई दिक्कत की बात, यहां तक शानदार तरीके से सारे चैप्टर्स को अपन ने कर दिया है खत्म। देखिए हर कंसेप्ट पढ़ा दिया, हर चीज कंप्लीट करवा दी, और साथ ही साथ अगर आपने देखा हो तो NCR, NCERTs <coughs> को भी कवर करवा दिया। और बेटा ncert के क्वेश्चन मत छोड़ना, क्यों नहीं छोड़ना ncert के क्वेश्चन? क्योंकि दिक्कत आ जाती है बच्चों को अगर ncert के क्वेश्चंस नहीं करते। कभी-कभी स्कूल बोर्ड्स में आपका क्या होता है, स्कूल वाले जो बनाते हैं, लोकल पेपर ही बनता है स्कूल वालों, सब स्कूल वाले ncert के क्वेश्चन डाल देते हैं सीधे सीधे डिक्टू। तो अगर आपने सारी ncert कर रखी है तो कोई दिक्कत की बात बिल्कुल भी नहीं होगी, नहीं होगी, नहीं होगी, नहीं होगी, कोई दिक्कत तो नहीं, पक्का डन। चलिए तो सर ये बात याद रखिए सर, शानदार, लाजवाब, कोई दिक्कत नहीं है, डन ना डन। सर यहां आना है अपन को, क्योंकि इसके लिए आपको लाने पड़ेंगे मार्क्स कितने, 70 आउट ऑफ 70 सर। टारगेट बड़ा है अपना यार, तभी तो फाटो आएगी, ठीक है, फोटो, ठीक है। और Magnet Brains पूरी जान से लगाए आपके पीछे, आप करो तो बेटा हम तो करने के लिए तैयार हैं, क्या आप तैयार हैं? हम तो फुल तैयार बैठे हुए हैं। Magnet Brains के दो चैनल हैं, एक इंग्लिश मीडियम और एक हिंदी मीडियम। इंग्लिश मीडियम में cbse रेगुलरली आपके सामने इलेवन ट्वेल्थ की Chemistry को लेके आता हूं, recorded, live, crash course, e books, e notes, सब कुछ, और हर स्ट्रीम में हर सब्जेक्ट अवेलेबल है सर। बस आप लगे तो रहो सर, हर टीचर पूरी जान लगा के रखा है, बस जान लगाने का काम आपका, और आप भी बढ़िया तरीके से लगा रहे हो, कोई दिक्कत नहीं है। सेशन में मजा आया तो एक बार लाइक कर दीजिए। और भी है स्पोकन इंग्लिश, सीयूटी, एनटीएसई, ओलंपियाड जैसे सारे कोर्सेज को कवर किया जाता है सर, शानदार तरीके से हर एक कोर्स को कवर किया जाता है, किसी भी चीज को छोड़ा नहीं जाता है। दूसरी बात सर, हिंदी मीडियम हो गया, हिंदी मीडियम में भी अगर कोई हो तो भैया ले आना, मजा आ रहा है यहाँ पे, पूरे टीचर तैयार है पढ़ाने के लिए, ठीक है, देख लेंगे। चलिए, और important board like UP board, Bihar board और एमपी बोर्ड, सारे बोर्डों को कवर करते हैं शानदार तरीके से। और सर सबके एग्जाम्स वगैरह भी चल रहे हैं, तो बढ़िया तरीके से लगे रहो, लगे रहो, जुड़े रहो, होता जाएगा, सब कुछ हो जाएगा। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, E-Notes, E-books सर ये भी अवेलेबल है, सब कुछ अवेलेबल है सर। लेकिन सर कैसे मिलेगा? मैंने कहा डिस्क्रिप्शन में देखो सर जी, और जाके वहां पर क्लिक करिए, सारे नोट्स आपके हाथ में होंगे, सब कुछ आपके हाथ में होंगे, तुरंत ग्रैब करिए बढ़िया तरीके से। सारे लेक्चर्स को यूट्यूब पे देख रहे हैं, अगर आप चाहें तो Magnet Brains की वेबसाइट पे भी जाके सारे लेक्चर्स को देख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, एड फ्री है, बढ़िया प्लेलिस्ट के फॉर्म में मिल जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं आएगी। और यही सारी चीज यूट्यूब पे भी <coughs> है, वहां पे देख रहे हो तो कोई दिक्कत की बात नहीं, वहां भी चल सकता है बढ़िया तरीके से। सेशन बढ़िया लगा है तो एक बार लाइक करना ना भूलिए, ठीक है, शेयर करना भी ना भूलिए। सब अपने दोस्तों को तीन तूफान सबको भेज देना, भाई देख लो कुछ तो उद्धार हो जाएगा, आप लोग भी पढ़ ही लो, ठीक है। साथ ही साथ अगर कोई नया आया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले बिल्कुल भी, ठीक है। तो अब मिलेंगे कल सेम टीम सेम जगह, एक नए चैप्टर के साथ, एक नई चीज के साथ, और भैया बहुत कुछ है, बस लगे रहो आप, ठीक है। Okay, bye bye, thank you so much, जय हिंद।